इस कहानी में हमने अब तक देखा कि वही अयान और अयान जो कि एक दूसरे के अपोजिट दिशा में अपने फैमिली को ढूंढ रहे थे, दोनों को उनकी असली लोकेशन बड़ी ही आसानी से बिना कोई मुश्किल के मिल जाती है। वो दोनों ही अलग अलग जगह अलग अलग कमरे के आगे खड़े होते हैं। उन अलग अलग कमरे के सामने पहले ब्लैक आर्मी के गार्ड खड़े थे और वो सभी उस करने के डोर को खोलने की कोशिश कर रहे थे। अयाना इस वक्त जिस करने के बाहर खड़ी थी वो कमरा अब तक के दो कमरे से बिल्कुल ही अलग था। इस करने कुछ तो ऐसा था जो अयाना को सोचने पर मजबूर कर रहा था। अयाना बड़े ही सावधानी के साथ अपने कदम धीरे धीरे उस कमरे के नजदीक बढ़ती है। अयाना बस दो कदम की दो पर थी ब्लैक आर्मी के गार्ड से और कुछ टेन कदम की दूरी पर उस करने के डोर से। तभी अचानक एक अजीब सी म्यूजिक की धुन सबके कान नहीं पड़ती है और अगले ही पल कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर अयाना के होश उड़ जाते हैं। अब आगे अचानक उस कमरे के अंदर से अजीब सी म्यूजिक की धुन सुनाई देने के वजह से ब्लैक आर्मी के गार्ड को कमरे के डोर को खोलने की कोशिश कर रहे थे। अचानक वो अपनी जगह पर रुक जाते हैं। उनकी आंखें का कलर इस म्यूजिक की धुन के साथ बदलने लगता है। वो गार्ड अचानक पीछे मुड़ते तो उनको अपने सामने अपनी लेडी बॉस अयाना और दो लोग दिखते हैं। उन तीनों को देखते ही उन सभी गार्ड की आंखों को कलर जो अभी धुन की वजह से बदला था वो फिर से डार्क ब्लैक कलर में बदल जाता है और उनकी काली आंखों में अजीब सी रूथलेसनेस और बेहद सारा गुस्सा और अपने सामने दिख रहे थ्री लोगों को जान से मारने का इंटेंट दिखाई देने लगता है। वही अयाना जो कमरे से आ रही धुन को सुनकर कमरे के आसपास के वातावरण में हो रहा बदलाव आसानी से महसूस कर पा रही थी और उस म्यूजिक के धुन की वजह से ब्लैक आर्मी के गार्ड में हो रहे बदलाव को आसानी से देख सकती थी, जिसे देखकर वो अपने दो कदम पीछे ले लेती है। उसकी आंखों में हैरानी आसानी से देखी जा सकती थी। वही ब्लैक आर्मी के गार्ड अपने कदम धीरे अयाना और उसके दो साथियों की तरफ बढ़ा रही थे, जिसे देखकर अयाना जल्दी से अपने होश में आकर अपने दो साथियों से कहती है, जॉन और स्टीफन, इन सभी को बिना होम किए बेहोश करो, ये सब अपने होश में नहीं इस वक्त, जल्द से जल्द इन सबको बेहोश करो, हमारे पास टाइम बेहद कम है, हमको जल्द से जल्द कमरे में पहुंचकर करने के अंदर जो भी उनको ये से सेफ जगह पर ले जाना है। अयाना का ऑर्डर मिलते ही जॉन और स्टीफन हरकत में आते हैं और अपनी तरफ बढ़ रहे ट्वेंटी ब्लैक आर्मी के गार्ड को कुछ मुंह में ही बेहोश कर देते हैं। वही अयाना जल्दी से सामने के कमरे के डोर के पास पहुंचकर उस डोर पर लगे हुए मैकेनिज्म को सॉल्व करने लगती है। थ्री मिनट के बाद वो डोर ओपन होता है और अयाना जॉन और स्टीफन के साथ उस कमरे में एंटर करती है। स्टीफन सबसे पहले उस कमरे में जाकर म्यूजिक सिस्टम को बंद कर देता है, जिससे वो अजीब सी धुन बंद हो जाती है। जॉन और स्टीफन ने कान में हाई टेक सेफ्टी ब्लूटूथ पहने थे, जिससे वो दोनों लेडी बॉस और अपने बॉस से कनेक्ट थे और उस ब्लूटूथ की खास बात ये थी कि ये बाहरी म्यूजिक या डिस्टर्बेंस से कान को प्रोटेक्ट करता था, जिससे ये अभी चल रही अजीब सी म्यूजिक की धुन से प्रभावित नहीं हुए को कि लोगों का माइंड आसानी से बदल सकती थी और इस म्यूजिक का मालिक इनसे जो भी करना चाहता था वो ये सब बड़े आसानी से करते। इन शॉर्ट किसकी हाथ की कठपुतली बन जाते और खुद ही अपनों के दुश्मन बन जाते। अयाना कमरे के अंदर जाते ही उसको अपने डैड नवीन आहूजा कमरे के बीचों बीच एक पिलर से बंधे हुए दिखते हैं, जिनकी हालत बड़े ही खराब थी। उनके सिर से लेकर पैर तक जगह जगह पर जख्मों के निशान थे, जिनसे अभी भी खून निकल रहा था। अयाना के डैड के चेहरा ज्यादा खून बहने से पीला पड़ गया था। अपने डैड की ऐसी हालत देखकर अयाना की आंखें नम हो जाती है। इस वक्त अयाना की आंखों का कलर डार्क रेड हो गया था। अगर अभी अपने डैड की ऐसी हालत करने वाला उसके सामने होता तो वो उसको नर्क के दर्शन करवाती। अयाना जल्द ही अपने डैड के पास जाकर पहले उनकी पल्स चेक करती है और उसके बाद जॉन और स्टीफन की मदद से उनको छुड़ाकर उनको पास में रखी चेयर पर बैठकर उनके मुंह में दवाई डालती है। उसके बाद उनके जख्मों में पर मलहम लगाकर उनको जॉन और स्टीफन की मदद से इस कमरे के बाहर ले जाती है। पर बाहर जाने से पहले उसकी नजर पास में रखे म्यूजिक सिस्टम पर पड़ती है, जिससे वो अजीब सी धुन सुनाई दे रही थी, जिससे उसके लोग हिप्नोटाइज होकर उसके खिलाफ हो गए थे। अयाना उस म्यूजिक सिस्टम के सामने जाकर उस म्यूजिक सिस्टम को अपने नन्हे हाथों में लेकर उसको अच्छे से चेक करती है। इस वक्त उसके आंखों में एक अलग सी कोल्डनेस दिखाई दे रही थी। अचानक अयाना अपनी नजरें म्यूजिक सिस्टम से हटाकर म्यूजिक सिस्टम के पीछे लगे दीवार की तरफ करती है, जहां पर एक बेहद ही खूबसूरत पेंटिंग लगी थी। उस पेंटिंग की तरफ देखकर अयाना डेविल स्माइल करती है और अगले ही पल उसके चेहरे के एक्सप्रेशन कठोर हो जाते हैं और उसके हाथ में पकड़ हुआ म्यूजिक सिस्टम इस पेंटिंग पर ऊपर फेंकती है, जो कि उस पेंटिंग के बीचों बीच जाकर लग जाता है और वो पेंटिंग किसी टूटी हुई पतंग की तरह जमीन पर गिर जाती है। पेंटिंग और म्यूजिक सिस्टम को चकमाचूर होते देख अयाना हल्की सी मुस्कराती है और उस करने से बाहर निकल जाती है। अब तक बेहोश हुए हुए ब्लैक आर्मी के गार्ड भी अपने होश में आ गए थे। उन सभी को कुछ भी याद नहीं था अभी उनके साथ क्या हुआ, बस उनको इतना ही याद था कि इस कमरे के अंदर से एक अजीब सी म्यूजिक की धुन उनके कान में पड़ी। उसके बाद आगे क्या हुआ इस बारे में उनको कुछ भी याद नहीं था, कैसे वो सब बेहोश हुए। पर अभी अपने सामने अपनी लेडी बॉस और जॉन स्टीफन को देख सभी उनको सैल्यूट करते हैं। उनमें से कोई कुछ कहता उससे पहले ही अयाना उनसे कहती है, हमको ये से जल्द से जल्द निकलना होगा, हमारे पास बस फाइव मिनट है। अयान ने आंटी को छुड़ा लिया है, वो ब्लैक आर्मी के चीफ के साथ वहां से निकल गया है। इस बेस को मिट्टी में मिलने मैं बस फाइव मिनट है, हमको कैसे भी करके यहाँ से सेफ जगह पर जाना होगा जहाँ पर हम बाकी सबसे मिलेंगे। इतना कहकर अयाना एग्जिट की तरफ बढ़ती है और उसके साथ जॉन अपने पीठ पर नवीन आहूजा को लेकर और उसके पीछे ही स्टीफन और बाकी सारे ब्लैक आर्मी के गार्ड थे। वही अयान को अपनी मॉम को आजाद करने में ज्यादा कोई परेशानी नहीं हुई क्योंकि ब्लैक आर्मी के चीफ ने पहले से आधा काम कर दिया था, बाकी काम तो चटकियों में हो गया और वो बड़े ही आसानी से अपनी मॉम को रिहा करके सीक्रेट बेस की एग्जिट की तरफ बढ़ रहा था जहां पर अयाना उससे मिलने वाली थी। वही दूसरी तरफ सीक्रेट बेस सौ किलोमीटर्स की दूरी पर आसमान में हवा की रफ्तार से आगे बढ़ रहे हेलीकॉप्टर के अंदर अनजान शख्स जो अपने लैपटॉप पर कुछ कर रहा था, अचानक उसके लैपटॉप की स्क्रीन ब्लैक हो जाती है। स्क्रीन के ब्लैंक होने के पहले उसको अपने लैपटॉप पर लाल आंखें दिखाई देती है जिसमें अजीब सी कोल्डनेस दिखाई देती है, जिसे देखकर एक पल के लिए तो अनजान शख्स की हार्ट बीट बढ़ गई थी और साथ में उसके चेहरे पर पसीना आने लगा था। अगले ही पल लैपटॉप की स्क्रीन ब्लैक हो जाती है और लैपटॉप से टून टून की आवाज आने लगती है, जिससे इंजन साज उस लाल आंखों से बाहर आता है जिसमें एक अजीब सा ही पागलपन, कोल्डनेस और बेहिसाब गुस्सा दिखाई दे रहा था। अनजान शख्स इस वक्त सर से लेकर पैर तक पसीने से लथपथ था, साथ में उसका पूरा शरीर डर के मारे कांप रहा था। बॉस जब अनजान शख्स को घबराया हुआ देखता है तो उसके मन में अनजान सा डर घर कर लेता है। वो अनजान शख्स को होश में लाने के लिए उसको हिलाता है, जिससे अनजान शख्स अपने होश में आता है। उसकी नजर जब बॉस की नजरों मिलती है तो वो जल्द ही अपने डर पर काबू पाकर बिना किसी इमोशन के बॉस की तरफ देखता है और कहता है, फेल, प्लान फेल हो गया। इतना कहकर वो बिना बॉस के कुछ कहने का इंतजार लिए बिना एक नजर अपने पास बैठे हुए मिस्टीरियस पर्सन को तरफ देखता है, जो कि अपनी आंखें बंद करके गहरी नींद में सोया हुआ दिखता है, पर असल में वो गहरी नींद में सोया है या मौत से भी बदतर डरावने ड्रीम से जूझ रहा था, ये बात तो सिर्फ वही जानता था। अनजान शख्स जब मिस्टीरियस शख्स को सुकून से सोता हुआ देखता है तो अनजाने में उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। अभी को भी हुआ वो सब हो एक पल के लिए भूल जाता है और फिर खुद से ही कहता है, क्या हुआ, एक प्लान फेल हुआ तो अभी तो दूसरा प्लान भी मेरे हाथ में है और उससे वो चारों ओर उनको छुड़ाने आए हुए लोग नहीं बच पाएंगे। अनजान शख्स के चेहरे पे जहरीली मुस्कान आ जाती है। वो अपनी नजरें मिस्टीरियस पर्सन से हटाकर बॉस की तरफ करता है और उससे कहता है, स्टार्ट प्लान बी। उसने इतना हो कहा था कि बॉस के चेहरे पर एक अनकही मुस्कान आ जाती है और वो जल्द ही प्लान बी पर लग जाता है। दूसरी तरफ अयाना और अयान नवीन आहूजा और दिया सिंघानिया को छुड़ाने के बाद बिना किसी रुकावट के बड़े ही आसानी से बाकी सब के साथ मिलकर सीक्रेट बेस से बाहर सेफ जगह पर चले जाते हैं। उनके सीक्रेट बेस से सेफ दूरी पर पहुंचने के ठीक थ्री सेकंड बाद तेजवीर सिंघानिया और उसके टू भाई और उनकी दो पत्नियां अपने आदमियों के साथ सीक्रेट बेस के अंदर एंटर करते हैं और उनके सीक्रेट बेस के अंदर कदम रखे ही सीक्रेट बेस के अंदर ब्लास्ट हो जाता है और सीक्रेट बेस मिट्टी में मिल जाता है और सीक्रेट बेस के साथ तेजवीर सिंघानिया, उसके दो भाई और उनकी पत्नियां अपने साथियों के साथ अपनी जिंदगी के आखिरी सांस लेते हैं। वही सीक्रेट बेस ब्लास्ट होते ही दूसरी तरफ अनजान शख्स के चेहरे पर एक अनकही मुस्कुराहट आ जाती है। वो खुद से ही कहता है, Mister A and Mister B good bye. अनजान शख्स बॉस और उसके साथियों की नजर से Mister and Missus Ahuja and Singhania और साथ में उनको छुड़ाने आई हुई ब्लैक आर्मी और उनके दो पाँच साल के बच्चे सीक्रेट बेस में हुए ब्लास्ट और उनके प्लान बी के तहत इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं, पर वो सभी ये नहीं जानते कि सच्चाई कुछ और ही है। अयान और अयाना सीक्रेट बेस से कुछ दूरी पर सेफ जगह पर खड़े होकर सीक्रेट बेस को अपने सामने जलता हुआ देख रहे थे। उन दोनों के चेहरे पर हल्की सी स्माइल थी। अयाना और अयान एक दूसरे की तरफ देखते हैं तो दोनों की आंखों में अलग सी खुशी थी अपने परिवार को सही सलामत छुड़ाने की ओर साथ में अपने एक दुश्मन को दूसरे दुश्मन ने बिछाए हुए चक्रव्यूह में बेचकर एक दुश्मन को खत्म कर दूसरे दुश्मन को गुमराह करने की। अयान और अयाना जब दिया सिंघानिया अयान की मॉम और नवीन आहूजा अयाना के डैड को छुड़ाते हैं तब उन दोनों को ही अनजान शख्स के अगले प्लान के बारे में पता चल गया था, जिसमें वो दोनों ही बड़े आसानी से अनजान शख्स को मात देते हैं और बड़े ही चालाकी से सीक्रेट बेस के अंदर तेजवीर सिंघनिया और उसके सभी साथिया को भेजते हैं, जिससे अनजान शख्स अपने भ्रम में रहे कि उसके रास्ते का कांटा यानी कि नवीन आहूजा और कबीर सिंघानिया इस दुनिया में नहीं रहे, जिससे उनका ध्यान अयान और अयाना के मॉम डैड से हट जाए और साथ में वो लोग अपने सबसे बड़े दुश्मन तेजवीर सिंघानिया को अपने रास्ते से हट सके। अयान और अयाना कुछ देर तक सीक्रेट बेस की आती देखते हैं और फिर अपने मॉम डैड और ब्लैक आर्मी के साथ उस जगह से निकल जाते हैं। पंद्रह साल बाद बड़े से विला के अंदर दो लोग अपने कंप्यूटर के सामने बैठे थे और दोनों की उंगलियां कंप्यूटर के कीबोर्ड पर तेजी से चल रही थी। उसी के साथ उनके सामने मौजूद कंप्यूटर पर तेजी के साथ कोड बदल रहे थे। दोनों ही अपने काम में इतने डूब गए थे कि उनको अपने आसपास की भी खबर नहीं थी। तभी उस कमरे में का डोर ओपन होता है और उस कमरे में एक लगभग पंद्रह साल के दो लड़के आते हैं जिनके हाथ में दो ट्रे थे जिनमें स्नैक्स था। दोनों जब उस कमरे में एंटर करते हैं और अपने सामने दो लोगों को कंप्यूटर के सामने बैठे हुए देखते हैं तो दोनों ही एक दूसरे की तरफ देखते हैं और फिर अपने सामने और अपना सर ना में हिलाकर उस कमरे के अंदर एंटर करते हैं। उन दो लड़कों में से एक लड़का जिसका नाम मयंक था वो कंप्यूटर के सामने बैठे हुए दोनों के पास जाकर खड़ा होता है और अपने हाथ में मौजूद ट्रे पास में रखे हुए टेबल पर रखता है और अपनी कमर पर हाथ रख कर कहता है, आप दोनों क्या हर वक्त इस कंप्यूटर में सर खुपाए बैठते हो? इतना कहकर मयंक अपना मुंह बना लेता है। वही मयंक की बात सुनकर दो लोग जो कंप्यूटर पर कुछ कर रहे थे उनका ध्यान अपने कंप्यूटर से हटकर मयंक पर आ जाता है। वो दोनों ही पहले एक दूसरे की तरफ देखते हैं और फिर उसके तरफ जो कि अलग अलग शक्लें बना रहा था, जिसे देखकर दोनों के चेहरे पर हल्की सी स्माइल आ जाती है। वही मयंक जो अजीब अजीब मुंह बना रहा था वो जब उन दोनों को मुस्कुराते हुए देखता है तो वो गुस्सा हो जाता है और फिर उन दोनों की तरफ अपनी बड़ी बड़ी आंखों कर कहता है, तुम दोनों स्माइल क्या कर रहे हो मेरी तरफ देखकर? मैं तुम दोनों से गुस्सा हूँ। एक तो आज हॉलीडे है और तुम दोनों ने मुझसे प्रोमिस किया था कि आज हम बाहर घूमने जाएंगे, वो सब भूल कर तुम दोनों यहाँ कंप्यूटर के सामने बैठे हो। मयंक की बात सुनकर उसके साथ आया हुआ लड़का जिसका नाम मानस था वो भी उसका साथ देते हुए कहता है, और नहीं तो क्या अनाया दी, हम दोनों कब से आप दोनों का इंतजार कर रहे थे बाहर, पर आप दोनों का काम ही नहीं खत्म हो रहा है। और आप अयान जीजू, आपने प्रोमिस किया था ना कि आज हम चारों मूवी देखने जा रहे हैं, और अभी देखो टाइम क्या हुआ है, बस वन घंटा बाकी है मूवी स्टार्ट होने में। उन दोनों की बातें सुनकर अयाना और अयान अपने कंप्यूटर के सामने से उठकर उन दोनों के सामने खड़े हो जाते हैं और अपने चेहरे पर प्यारी सी स्माइल लाकर उनसे कहते हैं सॉरी। अनया मयंक और मानस से कहती है, हमने प्रोमिस किया था ना आप दोनों से कि हम आज घूमने जाएंगे और साथ में मूवी भी देखेंगे, तो हम अभी जा रहे हैं, वो तो बस कुछ काम बाकी रह गया था को अब पूरा हो गया है, अब हम चारों बिना किसी फिक्र के अपना हॉलीडे एंजॉय कर सकते हैं। अयाना और अयान बड़े ही मुश्किल के साथ मयंक और मानस को मना लेते हैं। वही मानस और मयंक अपने प्यारी सी बिग सिस्टर अयाना और अपने जीजू अयान के मनाने पर मन जाते हैं और दोनों ही अपने अपने रूम में चेंज करने चले जाते हैं। उन दोनों के इस रूम से जाने के बाद अयान और अयाना एक दूसरे की तरफ देखते हैं। इस वक्त उन दोनों के चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट थी और सुकून साफ देखा जा सकता था। अयाना अपनी अयाना की हग करता है और कहता है, अनु आज हमारा बदला पूरा हुआ, अब हम बिना किसी चिंता के मयंक और मानस के साथ अपनी जिंदगी हंसी खुशी बीता सकते हैं। आज उस मिस्टीरियस शख्स का किस्सा खत्म हुआ। अयान की बात सुनकर अयाना उससे कहती है, हाँ आयु, आज हमने अपने सारे दुश्मनों को उनके किए को सजा दे दी है। बस आज का दिन देखने के लिए हमारे साथ मॉम डैड और अंकल आंटी नहीं है। अयान अयाना को इमोशनल होता देख उससे कहता है, डॉल सैड मत हो, आज तो खुशी का दिन है ना, अगर मॉम डैड और अंकल आंटी तुमको ऐसे सैड होता देखकर वो क्या खुश होगे। अयान और अयाना के मॉम डैड का फाइव साल पहले एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। उनके जाने पर अयान और अयाना और अयाना के दो भाई मयंक और मानस चारों ही एक दूसरे की फैमिली है। अयान और अयाना ने अपने सबसे बड़े दुश्मन यानी के मिस्टीरियस शख्स और उसके साथियों को इन पिछले फाइव साल में उनके हर एक किए की सजा दी है और आज मिस्टीरियस शख्स के बनाए हुए पूरे साम्राज्य को अयाना और अयान ने मिट्टी में मिलाया है। आज के बाद उन दोनों की मानस और मयंक के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत होने वाली है। अयान और अयाना जल्द ही फ्रेश होकर अपना ड्रेस चेंज करके मानस और मयंक के साथ हॉलीडे एंजॉय करने चले जाते हैं। बिना किसी चिंता बिना किसी परवाह के आज उन चारों के चेहरे पर मुस्कुराहट थी जो आज के बाद आगे ये सी ही उनके होठों पर मौजूद रहने वाली है। तो आगे क्या होने वाला है, आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर शेयर करें। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।